Welcome to the online class students. आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास फोर्थ की इंग्लिश का चैप्टर थर्ड, जिसका टॉपिक है ईच वन इज यूनिक। इसका पार्ट टू हम आज शुरू कर रहे हैं। इससे पहले वाले पार्ट में हमने स्टोरी ए पढ़ी थी। स्टोरी ए थी देवेंद्र झाझरिया के बाद, जो कि एक पैरालंपिक गोल्ड मेडलिस्ट है। इसके बाद हम आज पढ़ने वाले हैं हमारी स्टोरी बी। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं इसमें क्या है। Let's read another story in the play about a boy named Ram. ये राम की स्टोरी है, देखते हैं हम क्या है इसमें। Who was not able to play games with his friends. यहाँ बताया जा रहा है ये स्टोरी राम की है, जो कि अपने दोस्तों के साथ नहीं खेल पाता था। देखते हैं हम ये क्यों नहीं खेल पाता था। Here is a small play adapted from a story written by the children of Vidyasagar. तो हम जो पढ़ने वाले हैं वो एक प्ले के फॉर्म में पढ़ने वाले हैं, जो कहानी है वार्तालाप कॉन्वर्जेशन के फॉर्म में से पढ़ने वाले हैं। किसने लिखा है? चिल्ड्रन ऑफ विद्यासागर, विद्यासागर के बच्चों ने लिखा है। An institution for children with special needs in Chennai. अब यहाँ विद्यासागर क्या है? विद्यासागर एक इंस्टीट्यूशन है किसके लिए? जो ऐसे बच्चे होते हैं कुछ स्पेशल नीड्स के साथ या फिर कुछ डिसेबिलिटी के साथ, जो कि चेन्नई में है। विद्यासागर कहाँ है? चेन्नई में इंस्टीट्यूशन है। उन्होंने ये स्मॉल प्ले लिखा है। The play tells us about Prakash and Ram who study in the same class. ये प्ले किस बारे में है? ये जो भी कथा है हम किस बारे में देख रहे हैं, ये है राम की और प्रकाश की, जो एक ही कक्षा में पढ़ते हैं। Prakash can walk and Ram uses a wheelchair. यहाँ बता रहे हैं प्रकाश जो है वो बहुत ही नॉर्मल है, वो चल सकता है, लेकिन जो राम है उसे एक व्हील चेयर का इस्तेमाल करना पड़ता है। Will Ram be included in class games? यहाँ हमसे पूछा गया है कि वो तो व्हील चेयर यूज करता है, तो क्या वो कक्षा के जो खेल है उसमें उसको इंक्लूड किया जाएगा, उसमें उसको साथ खेलने दिया जाएगा। यहाँ हम देख रहे हैं राम की जो है चित्र हमें दी गई है। अब यहाँ नित्य, राम, अश्विन बात कर रहे हैं और प्रकाश, इन सब की वार्तालाप चल रही है। नित्य क्या बोलती है ये देखते हैं। Hi Ram, have you finished your homework? वो पूछ रही है राम तुमने क्या अपना गृह कार्य पूरा कर दिया? तो राम बोलता है hi Nitya, yes I have finished it. Hi Nitya, hi, हाँ मैंने इसे कंप्लीट कर दिया है, मैंने अपना होमवर्क गृह कार्य खत्म कर दिया है। अश्विन बोलता है give me your homework notebook Ram, I will put it on teacher's table to be corrected. Ashwin Ram को बोल रहा है मुझे तुम्हारी गृह कार्य वाली पुस्तिका दे दो, मैं इसको अध्यापिका के जो है टेबल पर पे रख के आ जाऊंगा ताकि वो इसे क्या चेक कर ले। राम उसको thank you बोलता है, thank you Ashwin, शुक्रिया तुम ये कर रहे हो। Ashwin, Ram have you completed your physics project? अब यहाँ यहाँ से पूछ रहा है राम से अश्विन कि तुमने अपना फिजिक्स का जो कार्य है वो गृह कार्य पूरा किया?
राम बोलता है हाँ I have made a model of rain water harvesting. मैंने वर्षा के पाना, पानी का एकत्रीकरण जो होता है उस पे एक मॉडल बनाया है, वो बता रहा है राम हमको। नित्या बोलती है Ram make such good models. Ram बहुत अच्छे जो है अच्छे तरीके से अपने कार्य करता है, जो मॉडल उसने बनाया है वो ऐसे बहुत अच्छे मॉडल्स बनाता है। इस पे क्या होता है, इसके बाद जो है School की घंटी बज जाती है। प्रकाश कमिंग इन, प्रकाश आ रहा है रूम में। Hey I have come to take you to playground for lunch. अब हम यहाँ देख रहे हैं लंच ब्रेक हो गया है इनका, तो प्रकाश यहाँ आया है उसे लेने के लिए कि चलो, इन सबको लेने के लिए कि चलो हम बाहर मैदान में चलते हैं लंच करने के लिए। अश्विन बोलता है you never forget your best friend do you. Ashwin बोल रहा है प्रकाश का बेस्ट फ्रेंड कौन है, राम। तो वो बोल रहा है कि तुम अपने खास दोस्त को कभी भी भूलते नहीं हो, है ना। तो प्रकाश बोलता है मैं कैसे इसे भूल सकता हूँ, ये भी तो मुझे नहीं भूलता। राम बोलता है it is because of Prakash that I could join his school this year. ये सिर्फ प्रकाश की वजह से हो पाया है कि ये जो School है, ये विद्यालय को मैं ज्वाइन कर पाया हूँ, इसमें मैं एडमिशन ले पाया हूँ। He told my parents that I had to apply for admission to class 4। इसने ही मेरे माता पिता को समझाया कि मुझे कक्षा चौथी में एडमिशन ले लेना चाहिए। अश्विन बोलता है okay okay we are happy to, हम भी बहुत खुश हैं तुम्हें यहाँ अपने साथ पाके। Prakash join us for a game of cricket after lunch. अब यहाँ अश्विन प्रकाश को इनवाइट कर रहा है जो है क्रिकेट खेलने के लिए, जिसमें प्रकाश हाँ बोलता है। राम बोलता है मुझे भी आप लोगों के साथ खेलने दो, let me join too. Prakash उस पे बोलता है how can you play Ram, you can't move on the field और होल्ड अ बैट। तुम तो चल फिर नहीं सकते जो मैदान है, और तुम बैट भी नहीं पकड़ सकते। I will play carrom with you later. अब यहाँ वो बोल रहा है तुम क्रिकेट नहीं खेल सकते पर मैं तुम्हारे साथ कैरम बाद में खेलूंगा। राम साइंग यस प्रकाश। अब वो क्या ऐसे याद करते हुए बोलता है अच्छा ठीक है मैं तो खेल ही नहीं सकता हूँ। अब एक महीने बाद क्या होता है हम वो देखते हैं। अमित बोलता है I wonder why Prakash is not on time, we have a big match tomorrow. Amit बोल रहा है यहाँ पे कि प्रकाश जो है वो ऑन टाइम नहीं आया है, हमारा एक कल बहुत बड़ा मैच है। अश्विन बोलता है he said he would come for morning practice but the bell is going to ring now. अब वो हम ये देख रहे हैं कि वो मॉर्निंग प्रैक्टिस पे भी नहीं आता। प्रकाश कम्स लिम्पिंग, लिम्पिंग का मतलब होता है किसी को चोट लग जाती है तो लंगड़ाते हुए आना। अमित उससे पूछता है कि तुम्हें क्या हो गया, जिसपे प्रकाश बोलता है मेरा एक्सीडेंट हो गया था। My father scooter was hit by an auto and I fell down. मेरे जो पिता का स्कूटर था उसका ऑटो से एक्सीडेंट हो गया और मैं नीचे गिर गया। He had to take me to the hospital, it's a simple sprain. बोल रहे हैं छो-, उन्होंने मुझे हॉस्पिटल ले जाया और हमें पता चला कि ये छोटी सी मोच है, स्प्रेन है।
नित्या बोलती है how sad now how will you play the match. Nitya उसे बोल रही है कि तुम अब मैच कैसे खेलोगे। Hey I can bat, someone can run for me. अब प्रकाश बोल रहा है कि मैं बैटिंग कर सकता हूँ लेकिन मेरे लिए किसी को भागना पड़ेगा। अमित और अश्विन इस पे बहुत ही ज्यादा अजीब सा बिहेव करते हैं, एक दूसरे को देखने लग जाते हैं, जिसपे अमित उसे बताता है कि सॉरी प्रकाश, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है खेल है हमारा कल। प्रकाश बोल रहा है कि क्या तुम मुझे बता रहे हो कि मेरे को अब तुम टीम में नहीं रख रहे हो? Are you telling me I am not in the team any more? Ashwin उसमें बोलता है हाँ, हम तुम्हें टीम में नहीं रख सकते। नित्या बोलती है Prakash be reasonable, how can you play with the sprained foot. Prakash थोड़ा सोच समझ के बोलो, तुम ऐसे मोच आई हुई पैर के साथ कैसे खेलोगे? प्रकाश उस पर बोलता है ओ okay, all except Prakash go out. अब सब बाहर चले गए हैं लंच ब्रेक में, प्रकाश बाहर, अ, बाहर नहीं गया है, प्रकाश अंदर बैठा है। इस पे देखता है राम कम्स इन, राम आता है। हे प्रकाश what happened. अब वो पूछ रहा है कि क्या हुआ, तो प्रकाश बताता है एक छोटा सा एक्सीडेंट हुआ था, अब मैं ठीक हो जाऊंगा, इतनी चिंता मत लो। तो राम उससे पूछता है what about the match tomorrow, कल वाले मैच का क्या? प्रकाश बोलता है मैं नहीं खेल पाऊंगा। तो राम उसे बोलता है that's too bad प्रकाश, बहुत ये बुरी बात है, you have practice so hard and now you can't play, तुमने इतनी मेहनत की और अब तुम खेल नहीं सकते। You know how I feel to watch other people play when you can't join them. तुम्हें पता है मुझे कैसा लगता है कि जब मैं दूसरे लोगों को देखता हूँ खेलते हुए और मैं नहीं ज्वाइन कर पाता हूँ, तुम्हें अब पता चला, ठीक है। तो राम बोलता है yes I do, I felt this all my life Prakash. Yes मुझे पता चल रहा है प्रकाश, मैं पूरी जिंदगी यही इसी से गुजरा हूँ। प्रकाश बोलता है I will never let it happen to you again Ram, will find a way to play together. Prakash यहाँ उसे बता रहा है कि ऐसा मैं तुम्हारे साथ कभी नहीं होने दूंगा, हम एक तरीका ढूंढ लेंगे साथ में खेलने के लिए। राम उस पर हंसते हुए बोलता है thank you प्रकाश, शुक्रिया करता है, that would be good, ये अच्छा होगा। In the mean time let's play carrom. अब हम यहाँ मजाक करते हुए बोलता है अब हम क्रिकेट तो नहीं खेलते हैं, तो चलो अब हम कैरम खेलते हैं। तो हमने क्या पढ़ी, राम और प्रकाश की स्टोरी और कैसे डिसेबिलिटी जो है उनको, अ, बीच में नहीं आने देती अपनी दोस्ती के भी, और क्या वो खेलते भी हैं, क्रिकेट नहीं तो कैरम ही सही पर वो खेलते भी हैं, और उनमें इतना जो है कॉन्फिडेंस है कि वो कोई तरीका ढूंढ लेंगे। ठीक है, यहाँ पे इन्हों-, इन्होंने बताया है कि we will find a way to play this game, मतलब वो कोई तरीका ढूंढ लेंगे साथ खेलने का। तो स्टूडेंट्स हम जो वर्ड मीनिंग्स है उस पर यहाँ पे ध्यान दे देते हैं। रीजनेबल मतलब प्रैक्टिकल या सेंसिबल या फिर व्यवहारिक जो चीज होती है कि व्य-, आप सोच समझ के बात करो। नित्या ने बोला था प्रकाश को कि तुम कैसे खेलोगे, रीजनेबल।
होल्ड का मतलब है किसी चीज को हाथ में पकड़ना। फॉरगेट का मतलब है भूल जाना, नॉट टू रिमेम्बर यानी कि भूल जाना। रेन वाटर हार्वेस्टिंग का मतलब होता है student saving and storing rain water, यानी कि वर्षा का जो पानी होता है उसको संचित या संग्रहित करना या फिर एकत्रीकरण करके उसको अलग तरीकों से इस्तेमाल करना। स्प्रेन का मतलब होता है to injure a joint in your body, specially wrist और एंकल। स्प्रेन कहाँ कहाँ आती है? या तो कलाई पे या तो फिर एड़ी पे ज्यादातर। इसका मतलब होता है मोच लगना। लिम्पिंग का मतलब है walking slowly with difficulty because of injury in the leg. Limping का मीनिंग हमने पहले ही देखा था, लिम्पिंग का मीनिंग होता है लंगड़ाते हुए चलना, राइट। नेक्स्ट हम आ जाते हैं हमारे फन टाइम पे, क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं हमारे पास जो यहाँ पे है। Where was Devendra Jhajharia born? Churu district में उनका जन्म हुआ था, चूरू डिस्ट्रिक्ट इन राजस्थान। कहाँ पर बे? राजस्थान के चूरू डिस्ट्रिक्ट में हुआ था, है ना स्टूडेंट्स। नेक्स्ट हम देखते हैं who took Prakash to hospital and why. His dad took him to hospital because they met an accident. उनका एक एक्सीडेंट हो गया था। क्या होता है इस सेंटेंस का मतलब? प्रकाश के जो पिता थे उसको हॉस्पिटल लेकर के गए क्योंकि उनका एक एक्सीडेंट हो गया था। What thing did Ram, यहाँ पूछा जा रहा है राम ने ऐसी किस चीज के लिए प्रोजेक्ट बनाया था। Ram made a project for physics. What thing, क्या बनाया था फिजिक्स के लिए? उसने बनाया था model of rain water harvesting. Rain water harvesting का मतलब क्या देखा था स्टूडेंट्स हमने? रेन वाटर हार्वेस्टिंग का मतलब होता है वर्षा के पानी को संचित करना ताकि उसका अलग तरीके से इस्तेमाल किया जाए। For what did he get gold medal in 2004? किस चीज के लिए? पैरालंपिक्स। क्या देखा था देवेंद्र झाझरिया को किस चीज के लिए गोल्ड मेडल मिला था? पैरालंपिक्स के लिए मिला था। When was he awarded Padmashri award? Padmashri उन्हें कब मिला था स्टूडेंट्स? हमने देखा था उनको पद्मश्री 2012 में मिला था by the president. How did Prakash realise Ram's pain? Prakash को राम का पेन कैसे पता चला? When he himself got injured, जब उसे खुद को लग गई थी तब उसे उसका जो दर्द है उसके बारे में पता चला। नेक्स्ट हम देखते हैं why could not Prakash play the cricket match? Because he sprained, he had a sprained, he had a sprain, उसको एक मोच लग गई थी इसलिए वह नहीं खेल सकता था। Who helped Ram in joining the school? किसने मदद की थी? Prakash helped Ram in joining the school. Right students, हमने क्या देखे यहाँ पे? हमने आंसर दी फॉलोइंग क्वेश्चंस देखे थे। ये क्या हो जाएंगे स्टूडेंट्स? ये आपका जो होमवर्क है उसमें आपको करने हैं। क्या करना है? होमवर्क में इसे करना है। नेक्स्ट हम देखते हैं हमारे पास यहाँ पर पे क्या है। नेक्स्ट हमारे पास है यहाँ पे हमारे जो फिलअप्स है वो है He joined a sports academy in dash Jhajharia won a medal in Korea. कब जीता था उन्होंने कोरिया में मेडल? उन्होंने जीता था 2002 में। नेक्स्ट हम देखते हैं I will never let it happen, मैं तुम्हारे साथ ये वापस नहीं होने दूंगा। Devendra won a silver medal at dash in 2004. कहां पर पे? दोहा। कहाँ? कतर में, UAE. Yes, I have made a model of rain water harvesting. किस चीज का मॉडल बनाया था? रेन वाटर हार्वेस्टिंग का मॉडल बनाया था राम ने। Devendra Jhajharia was born in dash. कब पैदा हुए थे वो? 1981 ईयर में पैदा हुए थे। Sorry Prakash, it's an important dash. लोगों ने क्या बोला था? ये एक इंपॉर्टेंट मैच है। Sorry Prakash, it's an important match, right. अब हम आगे देखते हैं हमारे पास क्या है, ट्रू और फॉल्स बताना है हमको। Prakash played the cricket match. क्या प्रकाश ने क्रिकेट मैच खेला था? It is false, यानी कि एफ लिखेंगे हम यहाँ। Ram watch other people play all his life. Ram ने दूसरों को खेलते हुए देखा था। True. Prakash fell down because his scooter hit an auto. True. Prakash was limping because of fracture in leg. False. Fracture नहीं था, वो स्प्रेन था। Finally Prakash and Ram played the game of carrom together. True. तो स्टूडेंट्स हमने क्या देखे? ट्रू एंड फॉल्स देखे, सही और गलत जो है वह बताए। इनमें से चूज द करेक्ट ऑप्शन करना है हमें, ढंग से बताना है। I wonder Prakash is not on time. The meaning of word wonder in statement is I am afraid, worried, surprise और myself. I I am worried, मेरे को चिंता हो रही है कि वो समय पे क्यों नहीं आया। नेक्स्ट देखते हैं, Prakash practice for the dash match. कौन सा मैच था? क्रिकेट का मैच था।
Who said these words be reasonable? किसने बोला था? बी रीजनेबल नित्या ने कहा था। अब हमें चूज द अपोजिट्स बताने हैं इसमें से। फिनिश का अपोजिट क्या होगा? स्टार्टेड। फिर हम देखते हैं फॉरगेट का मतलब क्या होगा? फॉरगेट का अपोजिट होगा रिमेम्बर, यानी कि याद करना। बिग होता है बड़ा, तो इसका अपोजिट क्या होगा? स्मॉल। टुगेदर मतलब साथ में, तो इसका अपोजिट विलोम क्या होगा? अलग से, सेपरेटली। लाफ का मतलब होता है हंसना, तो इसका उल्टा क्या होगा? रोना, यानी कि वीप। टुमारो का मतलब होता है कल, और कल का अपोजिट होगा बीता हुआ कल, यानी कि येस्टरडे। ओके स्टूडेंट्स, तो ये क्या होगा? ये हमारे आ गए होमवर्क में, जो कि हमें बुक में ही सॉल्व करने हैं। राइट स्टूडेंट्स, ये क्या करना है? बुक में ही सॉल्व करना है। नेक्स्ट हम आगे देखते हैं हमारे पास क्या है। नेक्स्ट हमारे पास है कंप्लीट द स्पेलिंग। तो स्टूडेंट्स हमें जो चैप्टर है उससे देख करके इसे कंप्लीट करना है, राइट। ये भी आपके होमवर्क में है। ये जो दो क्वेश्चन है ये बहुत ही इजी है, हमने सॉल्व कर लिए हैं, तो ये आपको होमवर्क करना है। क्या करना है इसको आपको नोटबुक में पेन डाउन करना है, राइट स्टूडेंट्स। तो हमने क्या पढ़ी थी स्टोरी, आज दो पढ़ी हमने इस चैप्टर में दो स्टोरी पढ़ी थी, ईच वन इज यूनिक में देवेंद्र झाझड़िया की और राम और प्रकाश की, कैसे वो अपनी डिसेबिलिटी को अपने, अ, करियर के लाइफ के बीच में नहीं आने देते। ओके स्टूडेंट्स, सो आज के लिए इतना ही। जितना भी आपको होमवर्क दिया गया है वो सब आपको अपनी नोटबुक में करना है। That's all for today. Thank you and have a nice day.